हेलो एवरीवन, welcome और welcome back to my channel. So guys, आज की वीडियो में नए लोग शुरू से सीखेंगे सिंपल गरारे की कटिंग स्टिचिंग। ये गरारा बनाना बहुत ही आसान है, कोई भी आसानी के साथ बना सकता है। अगर आपने अभी तक गरारे की कटिंग स्टिचिंग नहीं की है तो डेफिनेटली ये वीडियो देखकर आप 100% परफेक्ट गरारा बना सकते हैं। बस आपको वीडियो एंड तक देखनी होगी और वीडियो पसंद आए तो लाइक करके शेयर कर दें, साथ ही साथ मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। अब देखिए, ये गरारा बनाने के लिए मेरे पास पौने तीन मीटर साटन फैब्रिक है, तो यहाँ पर आप तीन मीटर फैब्रिक तक ले सकते हैं, क्योंकि तीन मीटर में सिंपल गरारा बहुत ही आसानी के साथ बन जाता है। तो फैब्रिक आप अपनी पसंद से कुछ भी ले सकते हैं। मैंने यहाँ पर साटन फैब्रिक लिया है और गरारे का जो मेजरमेंट है वो आप यहाँ स्क्रीन पर देख सकते हैं। इस मेजरमेंट से गरारा रेडी हो जाएगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले कपड़े को हमने चौड़ाई में हाफ में फोल्ड कर लेना है, यानी किनारे मिलाते हुए हमने कपड़े को डबल फोल्ड किया। इसके बाद हम इसको लंबाई में फोर फोल्ड कर लेंगे इस तरह से। तो इस तरह से फोर फोल्ड करने के बाद अब हमने इसकी कटिंग करनी है। ये हमारा अपर पार्ट है जिसकी कटिंग हमने कर ली है और बचे हुए फैब्रिक से हम नीचे का घेरा यानी फ्लेयर बनाएंगे। अब कपड़े को देखिए मैंने इस तरह से रख लिया है। ये हमारे अपर पार्ट की चौड़ाई रहेगी। तो चौड़ाई जो है वो हम अपने हिप के अकॉर्डिंग लेंगे। आ, हमने अपने हिप की गोलाई मेजरमेंट लेनी है इंची टेप से। तो जितना भी आएगा उसको चार से डिवाइड करना है और उसमें छः इंच प्लस कर लेना है। तो मैंने सोलह इंच पर इसको फोल्ड किया है। इसके बाद इस साइड से जो हमारे कपड़े की किनारी है वो कट करके निकाल देंगे। ये देखिए कपड़ा हमारा फोर फोल्ड है और यहाँ से मैंने सोलह इंच लिया है। तो मैं आपको बता चुकी हूँ हिप का फोर्थ पार्ट करना है और उसमें छः इंच प्लस कर लेना है। अगर आप थोड़ा फिट बनाना चाहते हैं तो आप पाँच इंच तक इसमें ऐड कर सकते हैं। इसके बाद ये हमारी बंद वाली साइड है, तो बंद वाली साइड से अपर पार्ट की लेंथ रहेगी। तो ऊपर से नीचे की तरफ हम नेफे की चौड़ाई का मार्क करेंगे। तो नेफे की चौड़ाई मैं यहाँ पर ढाई इंच ले रही हूँ। तो लास्टिक की चौड़ाई के हिसाब से ही हमारे नेफे की चौड़ाई रहेगी। तो देखिए मेरे पास फैब्रिक थोड़ा एक्स्ट्रा है इसलिए मैं ढाई इंच ले रही हूँ। अगर मैं दो इंच लेती तब भी हमारा आराम से नेफा फोल्ड हो जाता, तो मैंने थोड़ा एक्स्ट्रा ही ले लिया है ढाई इंच। इसके बाद हमने इस मार्क से नीचे की तरफ अपर पार्ट की लेंथ देखनी है, हमें कितनी चाहिए। तो अभी फ़िलहाल ये उन्नीस इंच है, आधा से पौन इंच नीचे घेरे के साथ सिलाई में चला जाएगा। तो अपर पार्ट अठारह इंच पर तैयार हो जाएगा। इसके बाद हम यहाँ से कमर की गोलाई लेंगे। तो कमर की गोलाई के लिए हम अपने हिप का मेजरमेंट लेंगे। जितना भी हमारा हिप है उसको चार से डिवाइड करके तीन इंच प्लस कर लेना है। मैं फोर्टी हिप के लिए बना रही हूँ, तो फोर्टी का फोर्थ पार्ट हुआ टेन इंच, जिसमें मैंने तीन इंच प्लस किया तो हो गया तेरह इंच। तो तेरह इंच पर हमने कमर की गोलाई ली है। इसके बाद इस मार्क से नीचे की तरफ हम तेरह इंच लेंगे। जो हमने कमर की गोलाई ली है वही हमने क्रॉच की लेंथ लेनी है। तो तेरह इंच पर मैंने सीधा मार्क कर दिया है इस तरह से। अब देखिए क्रॉच की गोलाई देने के लिए आगे से ये तीन इंच आया है।
अगर आपका 40 हिप से कम साइज़ है तो आप यहाँ पर ढाई इंच तक ले सकते हैं। अब इसमें हमने क्रॉच की इस तरह से गोलाई देनी है। तो हल्की सी गोलाई देने के बाद ये हमारा क्रॉच इस तरह से रहेगा। इसके बाद नीचे से पीछे की तरफ हमने दो इंच पर मार्क करना है। ये दो इंच सभी साइज़ के लिए आएगा, तो इस तरह से दो इंच पर मार्क करके हमने तिरछा करके नीचे मिला देना है। तो लीजिए अपर पार्ट की मार्किंग हो चुकी है। अगर आपको अपर पार्ट में मार्क करते हुए कुछ मेजरमेंट में कन्फ्यूज़न है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। इसके बाद हमने इसकी कटिंग कर लेनी है। नीचे से जो फोल्ड साइड है ये भी हमने कट कर लेना है। अब देखिए ढाई इंच हमारा नेफे में फोल्ड हो जाएगा। इसके बाद हमने गरारे की रेडी लेंथ लेनी है। तो इंची टेप को कुछ इस तरह से रखेंगे, जो भी हमें रेडी लेंथ चाहिए वो हम अपर पार्ट के इस साइड में रखेंगे। यहाँ पर मैंने पौन इंच का मार्क कर दिया है। अब पौन इंच पर मैंने गरारे की रेडी लेंथ रखी है, यानी सैंतीस इंच पर मुझे गरारा रेडी चाहिए। इसके बाद आगे की तरफ यह इंची टेप देख लेंगे, यहाँ से हमारे घेरे की कितनी लेंथ आई है। तो मेरे मेजरमेंट के हिसाब से घेरे की रेडी लेंथ जो है वो उन्नीस इंच है। अब 19 इंच में हम दो इंच प्लस कर लेंगे नीचे फोल्ड के लिए और अपर पार्ट से जॉइंट करने के लिए। तो दो इंच इसमें से चला जाएगा, 19 इंच पर घेरे की रेडी लेंथ हो जाएगी। तो इस तरह से आपको जितनी भी लेंथ चाहिए उसी के हिसाब से इंची टेप रखकर घेरे की लेंथ निकाल सकते हैं। अब देखिए जितना भी मेरे पास कपड़ा था उसको मैंने इस तरह से चौड़ाई में फोल्ड कर लिया है। चौड़ाई में फोल्ड करने के बाद जो है वो अभी 21 इंच है। यहाँ इस साइड से मैंने दोनों साइड से इसकी किनारी को कट करके निकाल दिया है। ये देखिए किनारी कट करने के बाद जो इसकी चौड़ाई है डबल फोल्ड करने के बाद 21 इंच है और जो मेरे कपड़े की लंबाई है वो दो मीटर है। तो दो मीटर में हमारा घेरा बनेगा जिसमें हम फ्लेयर बनाएंगे। अब हमने इसको चौड़ाई में फोल्ड इस तरह से कर लेना है। इसके बाद जो फोल्ड वाली साइड है यहाँ से इसको कट करके दो में डिवाइड कर लेना है, यानी दोनों लेग के लिए हमने ये दो पीस अलग-अलग इस तरह से कट कर लेने हैं। एक पीस ये मैं साइड में रखूँगी और एक मैं आपको बता देती हूँ। देखिए ये हमारा अपर पार्ट कुछ इस तरह से कट हुआ है, इसमें से भी हम एक पीस साइड में रखेंगे। अब इन दोनों पीस को एक दूसरे के साथ कैसे अटैच करना है, ये हमारे सेंटर हैं दोनों के, तो सेंटर से सेंटर मिलाकर रखेंगे। घेरा और टॉप पार्ट हमने इस तरह से करके रखना है और जो हमारा घेरे का सिरा है ये वाला, ये यहाँ से मिलाकर रखेंगे और हमने यहाँ से प्लेट्स डालनी हैं। अब आपका जितना भी फैब्रिक होगा उसी के हिसाब से इसमें फ्लेयर आएंगे, सो उसी के हिसाब से आप इसमें प्लेट्स डाल लीजिए। तो देखिए प्लेट जो है वो मैं आधा इंच की डालूंगी और प्लेट्स डालते हुए मैं ध्यान रखूंगी जो सेंटर हैं वो एक दूसरे के जस्ट सामने रहें और सभी प्लेट्स को इक्वली इस तरह से डाल लेंगे। ये देख सकते हैं सभी प्लेट्स मैंने इस तरह से बराबर डाली हैं, कोई भी कम ज़्यादा नहीं हुई है। तो ये एक पार्ट हमारा तैयार हो गया है।
और इसका जो नीचे से घेरा है वो भी मैंने एक से डेढ़ इंच नीचे फोल्ड कर लिया है। और इसी तरह से हमारा जो दूसरा वाला पार्ट है उसको भी सेम इसी तरह से हमने रेडी कर लेना है प्लेट्स डालकर। इसके बाद हमने इसके दोनों क्रॉच को आधा इंच का दबाव लेकर स्टिच कर लेना है। दोनों क्रॉच स्टिच होने के बाद ये देखिए यहाँ से कुछ इस तरह से रहेगा। अब यहाँ से हमने सेंटर से सेंटर पकड़ना है और जो क्रॉच वाली साइड है वो अब बीच में आ गई है इस तरह से, और इसकी जो दोनों लेग हैं वो अलग अलग हो गई हैं। इसके बाद हमने इसका नेफा फोल्ड करके इलास्टिक डालनी है। तो नेफे के लिए जितना भी हमने एक्स्ट्रा फैब्रिक लिया है वो सब हम नेफे में फोल्ड कर देंगे और उसमें हम इलास्टिक डालेंगे। सो यहाँ पर जो इलास्टिक है वो अब हमने अपनी कमर की गोलाई से लेना है। सो गाइज़ अपर पार्ट की जो कटिंग की थी वो हमने हिप की गोलाई के हिसाब से की थी, लेकिन इलास्टिक की जो कटिंग होगी वो हम कमर के हिसाब से लेंगे। जितनी भी हमारी कमर की गोलाई है उसमें से हम चार इंच माइनस कर देंगे और जो भी बचेगा उतनी इलास्टिक की लंबाई लेंगे। तो मैंने 28 इंच की लंबाई पर इलास्टिक ली है। इसके बाद नेफा फोल्ड करते हुए हम इसके अंदर इलास्टिक इंसर्ट कर देंगे और सेंटर में एक सिलाई लगाकर बेल्ट को तैयार कर लेंगे। ये देखिए इस तरह से मैंने इलास्टिक डाल ली है। अब हमने इसकी एक लास्ट सिलाई करनी है, यानी जो इसकी इनर वाली साइड है वो सिलाई लगाकर हमने इसको कंप्लीट कर लेना है। और इसी के साथ हमारा सिंपल गरारा तैयार हो चुका है। ये वीडियो मैंने बिगनर्स को ध्यान में रखकर बनाई है। जो लोग नए हैं सिलाई में वो ये वीडियो देखकर आसानी के साथ इस तरह से गरारा बना सकते हैं। एंड इस गरारे के साथ मैंने जो डिज़ाइनर कुर्ती बनाई है उसका वीडियो भी आपको मेरे चैनल पर मिल जाएगा, या फिर मैं आपको उस वीडियो का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स, पिन कमेंट और यहाँ एंड स्क्रीन पर लगा दूंगी, तो आप यहाँ से क्लिक करके इस गरारे की कुर्ती की वीडियो देख सकते हैं। तो उम्मीद करूँगी ये वीडियो आपको पसंद आई होगी और अब तक आपने इस वीडियो को लाइक करके शेयर कर दिया होगा। Thanks for watching this video.